बिनम्र स्रधानजली अर्पित करता हूँ हम सब जानते हैं बावा साथ भीम्रावम बिटकर ने एक बात कही थी हमें धन्यवाद दूंगा क्या तो उनके कोटिसन यहां जगे जगे लगे हैं इसमें उन्होंने कहा था कि हम सब से पहले और अंत में भारती हैं भारत को कोस्ते हैं भारतियता का अपमान करते हैं कि जाति के नाम पर समाज में खाई को चोड़ा करने का काम करते हैं कि वैयो बेनों एक प्रकार से बावा साथ भीम्रावम बेटकर जिक अपमान करते हैं कि या करिए कि बाबा साब भीम्रावम बेटकर को भी लालस देने का कारे हुआ था लेकिन बिना जुके बिना ठिगे वे भारत और भारतियता के लिए कारे करते रहें और आज यह कारण है कि बाबा साब भीम्रावम बेटकर से जुड़े वे देश के अंदर हजारों की संख्या में समारत है दुनिया में जहां कहीं भी जब भी किसी दबे कुछली समाज की आवाज को बुलंद करने की बाद आती है तो लोगों के दिमाग में एक नाम बर्वस आ पड़ता है वा नाम आता है दॉक्तर बावसा भिम्राम बेटकर का नाम पुरी दुनिया के अंदर हर वा दव कुछला ब्यक्ति अपनी आवाज को बुलंद करना चाहता है तो लो नाम वस्वन करता है वाबसा भ्यम्राम बेट करका और बावसा भ१ृम्राम पर किनी सपनों को साकार करने के लिए केंद्रों राज्य सरकार अनेक कारिक्रम कर लए है बावा साथ भीम्राओं बेट करके पंच तीर्ठों की स्तापना का कारिक्रम हो कि आधन्य प्रधानमंत्री मोदी जी ने कि आने के बाद इन सभी कारिक्रमों को आगे बढ़ाया है हर दलित हर बंचित हर गरीब हर कमजोर बेखते के साथ सड़कार खड़ी है और सरकार उसको संबल प्रदान करेगी इस जिसके सरकार ने उसको अपना सहयोग देना प्रारम किया बैयो मैंनो 2014 के पहले एक सपना होता था आवास आवास के नाम पे लोग किस प्रकार का मजाक बनाते थे 20,000 में कोई आवास बन पाता है क्या और जो नहीं बना पाता था उसके ओपर अलग से करवाई हो जाती थी आज देश के अंदर चार करोड परिवारों के पास अपना पक्का आवास है जिन लोगों को प्रधानमंत्री मोदी जी ने पिसले नौ साड़े नौ वर्स के अंदर आवास की सुर्धा दी है और अबीरी एक लक्स है कि जो बचे हैं उनको भी उपलब्द करवाएंगे गाहां हो या सहर हर दलित को हर बंचित को हर गरीद को इसकी सुर्धा का लाब मिलना चाहिए सौचाले बने बारा करोड परिवारों के लिए सौचाले के निर्मान का कार्य है मेला ढोने की कुपरथा को पूरी तरह बंद करते हुए उसका चारधास का विकल्प था हम हर घर में सौचाले बने यह कुपरथा पर प्रहार तो था ही लेकिन साथ साथ पायो बेनो दवे कुछले समाज को बिमारियों से विभिन प्रकारिकल बिमारियों से मुक्त करने का एका घ्ञान भी था जिसका पैसा उसका बसता है तर्वार पसान होता है याद करिये कि हर गरीब को पांच लाग रुपिय की सौस्ते बीमा का कवर पहले की सरकारी क्यों नहीं दे रही है सरकारी पुशला रही है जुर्भागे से करोना अगर 14 के पहले आया होता क्या होता कोई बच पाता आप होते या हम होते कोई बच पाता क्योंकि सरकार स्वेम भाग गई होती सरकार के पास कोई दृष्टी नहीं थी मैं बार बार उन लेक करता हूं 1977 में एक बिमारी आई थी उत्तर प्रदेश में इन से फ्लाइटीस की 40 वर्ष ने इस बिमारी से 50,000 बच्चों की वहत हुई थी और इस बिमारी से 90,000 दी मौत दलित और अल्पसंकित संब्दाए के बच्चों की वहती थी आज जब डवदिंजन की सरकार आई एक साथ मिलके काम किया बायो बैनों आज इस बिमारी को पूरी तरह नियंतित क्या ज़ा चुका है अगर स्वच्च भारत मिशन में सोचाले नहीं बनते हर घर नल्योजना में पेजल की विवस्ता नहीं होती व्यापक अभ्यान दोनों सरकारे मिलकर के नहीं चलाती इनसे प्लाइटिस कभी समप्त नहीं होता ऐसे ही करोना में प्रधान मंतरी मोदी जी ने लीडर्शिक श्यम अपने हातों में ले करके एक एक करिक्रम की निगरानी की गरीब को रासन मिलना तो रासन उप्लब्द कराओ काम नहीं तो भरण पोशन भत्ता उप्लब्द कराओ बिमार हो गया तो टेस्ट करो अप्चार क्या हो सकता तो प्रधान मंतरी मोदी जी ने भारत के अंदर विक्षित करवाई और भारत के हर नागरी को बिना बहुत कि इन सुद्धाओं का लाव दिया के सरकार कि पहले चेहरा देखकर के लागरेती थी कि कोई दलिस समर्थक होता था बिरोधी ओ जाता था लेकिन जो बिरोधी थे वादो बिरोधी थे ही दो समर्थक बनने का काम करते थे वे भी काम पक्समें नहीं कर पाते थे वे भी जुझुना पकड़ाने का प्रियास करते थे उनके नाम पे अपनी रोटी तो सेखते थे लेकिन गरीबों के लिए बंचितों के लिए कोई प्रभावी कारिक्रम नहीं कर पाते थे पहली बार आपने होगा जब मोदी जी ने जाती मत मज़ब क्या धार पर नहीं एक ही नारा दिया सबका साथ और सबका दिकास आप मुझे बताओ जो बार बार नाम जपे और करे कुछ नहीं वो बड़ा है या जो अपने नारे को प्रभावी डंग से लागू करके हम सबको योजनाओं के साथ जोडने का काम कर रहा है और प्रधान मंत्री मोदी जी ने योजनाओं के साथ जोडने का काम किया बाबा साब भीम्रावं बेटकर की सपनों को सही माइने में अंगिकार करने वाले लागू करने वाले और 26 नौवंबर की तिथी को संविधान दिवस की रूप में स्थापित करने का काम भी अगर किसी ने कया तधानमंत्री मोधिचे ने किया बाबा साब भीम्रावं बेटकर की प्रति इससे बड़ी सरधान जले और क्या हो सकते 26 नौवंबर की तिथी को अब हम 14 अप्रेल की तिथी को भी 6 दिसंबर की तिथी को भी 26 नौवंबर की तिथी को भी बाबा साब भीम्रावं बेटकर जिका स्मण करते हैं और उनके प्रति उनके द्वारा प्रदप्त संभिधान की प्रति संभान का भाव दिखते करते हैं वे संभिधान के सिल्पी थे कोई संदे नहीं लेकिन समाज की एक जुटता के लिए सब पूछे हर एक काम देश के नाम बाबा साथ धिम्राम बेट करका ही सपना था यही संकल की था जो लोग संभारत भारत रोधी गद्विधियों के माद्यम से समाज को विभाजित करते हैं भारत को कमजोर करने का प्रयास कर रहे हैं यह वावसाब निम्राम बेट करका अपमान करते हैं हम सब को इसके बारे में गांगां जाकर परताना होगा और मैं आपको इस बात के लिए फिर असुस्त करने के लाया हूं हमने पहले वे कहा ओधिम इसवरकार हें हर गरीग के साथ हर बंचित के साथ तरह से तो कोन-कौन का दिकार देने के लिए तयार है है कोई मुसर्ण के बारे में कुस्ता था का चेरों थारूं कोल तो कोलों का इथ्यास सबका जवक्मार रामसि का इथ्यास कोई पूस्ता था एहरिया सहरिया यह सभी एसी जातियां है छोटी छोडी जातियां छोडी छोडी संब्दाएं हैं एक सिमित छेत्र में हैं आवाज दवा दी जाती थी वाबसा धिम्राम बेट कर ने इनके उठान के लिए कारियों सिना बनाने की बात कहीं थी सत्तर साल तक इनको वोड देने का तक अधिकार में भायो बेनो आज मुझे बताते हैं प्रसंता है कि डवल इंजन की भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार में हंडेट परसेंट सिचुरेशन के लक्से को प्राप्त करने की सामय यहां पर कारवाई शुरू की हर उस दलित और बंचित के पास वो मुसार हो कोल हो भील हो चेरो हो थारो हो सहरिया हो बुकसा हो इनके पास हर एक के पास अपना मकान होना चाहिए जमीन का पटा होना चाहिए उनके पास अपना सोचाले होना चाहिए उनके पास रासन कार होना चाहिए उनके पास पेंशन की सुवदा होनी चाहिए उनको फिरी में रासन की सुवदा मिलने चाहिए उनके पास जौब कार भी होना चाहिए और उनको सासन की हरी प्योशना से जोड़ने का काम भी होना के शर्कार के बारा जो प्रयास प्रारम होगा है उस प्रयास को हम यह मानते हैं बावसाब प्रियास उनकी किरपा है उनकी पेड़ना है जिसको आज प्रहन मंत्री मोदी जी के मार्क दर्शन उनके नित्रत्व में डबल इंजन के सरकार प्रभावी डंस से आगे वढ़ाने का काम कर रही है आज हरे एक छेट्र में आपको सुविधा मिल लई आरक्षन का नाम मिल ला है आगे वढ़ने के लिए नहीं ताकत मिल लई है और इसलिए जिससे कोई भेदभाव न करने दाए समाज में किसी प्रकार की कोई इस्प्रिश सेता महो इसको पूरी तरह समाप्त करना है इसको आगे बढ़ा करके हमें अपने देश को मजबूत करना है जिससे बाबा साथ का मिशन वदेश का मिशन है अब्यक्ति का मिशन नहीं देश का मिशन है भारत की मजबूती का मिशन है भारत की एकतार खंडता का मिशन है भारत को दुनिया की एक ताकत बनाने का मिशन है और उस मिशन के साथ हम सब जुड़ करके कारे करेंगे और मैं आज के सौसर पर इस बास के लिए फिर आपको अस्वस्त करता हूँ जहां भी अभी जमीन के पट्टे नहीं मिल पाए है हमने पहले कहा है अगर आरक्सित सेर्णी की भूमी नहीं है तो जो दली जो बंची जो गरीब वहां पे अपनी जोप्री आपना मकान बनाया है उसको वहीं पे वो जमीन का पट्टा देकर उसके लिए पका मकान बना दो आरक्सित सेर्णी की है तो पहले उसे जमीन का पट्टा देकर उसका मकान बनाओ उन्को वहां से पिर्वास करो था। ऐसे वे वे नव, टूंकि हर व्यक्ति को जीने का दिकार मिना जेए। संब्मान के साथ जीने का दिकार और संब्मान के साथ जीने का यही अजयतिकार वाबासब भिम्रा Domit kanे तिया तहा। और इसके लिए मैं आपसे भी कहूंगा, अभी हाले में हम लोगों ने, जिन सर्मिकों के हितों की आवाज पहली बार वाबा साब ने उठाई थी, उन सर्मिकों के बच्चों के लिए अटल आवाज से विद्याले कारम किये हैं, थोड़ा जा करके देखे आपके, मैं कहूंग जा करके देखे वहाँ, उन बच्चों की आवाज को सुनिये थोड़ा वहाँ, देखे वहाँ पे, आशी मरुण जी के ने तुर्ट्व में आस्क्रम पद्दती के विद्याले में जिस मुझूदी के साथ काम कर रहे हैं, अभीूद है पोचिन के संस्थान जिस रूपने च करता है, और भी कहता कि मैंने अभ्यूद एसे कोचिंग लेकर के मैं इस पर इक्साओ को पास किया हूं, लगता है कि देखे इसका यदिकार होना चाहिए था, जिसको पहले बंचित किया जाता था, वायोबे नो एक सरकार का प्रियास है, और सी प्रियास को आगे बढ़ाने इस वर्सों से करते रहे हैं, तो हम लोग इसी को सरकारी कारेक्रम के साथ बना लेते हैं, लेकिन हर जनपत में सरकार का जियो जारी हुआ है, हर आयोजन, हर संस्तान में, हर स्कूल कॉलेजेज में, हर एक सरकारी कारेले में, यह आयोजन हो रहे हैं, और इसलिए आपने कहा, कि छुटी नहीं और महापुर्शों कि तस्वीर को सामने रख करके संकल्प लो उनके संकल्प क्या थे? उनकी पेड़ा क्या थी? उनकी पेड़ा हमारा संकल्फ बनना चाहिए और उसी संकल्प के साथ जुड़ने के लिए आज हम सब इन कारिकर्मों को प्रदेश भर में कर रहे हैं आपने दिखाओगा सुवे सुवे राश्टपती चीवी प्रधान मंत्री चीवी उप्राश्टपती चीवी हमारी तमाम केंद्रिय मंत्री गण्ट बावासाब धिम्राम बेटकर चीकुर सरधांजलियतिक करने निक के लिए जो काम किया है वहां आज भी हम सब की प्रेणा है और उसी प्रेणा से प्रेणित होकर के हम सब को मिलकर के अपने देश को मजबूती प्रदान करने के लिए कारे करना चाहिए जो विभाजन करने वाली ताक्ते हैं बांटे वाली ताक्ते उसे साउधान होना होगा और हमें मिलकर के बाबा साब के उच्चादर्सों से प्रेणा प्राप्त करते हैं रंतर हर दलित के लिए, हर बंचित के लिए, हर गरीब के लिए, हर कमजोर के लिए हर दबीवी आवाज को आवाज देने के लिए हमेशा आगे काम करना होगा इस रिस्वाज के साथ मैं एक बार फिर से बाबा साथ भिम्रा अमबेट कर जी कि इस महा परिन्रिमान दिवस के आउसर पर उनकी स्मिर्टियों को नमन करते वे नम्र सद्धांजे लिपिद करता हूं पर आप सब को इस बात के लिए आस्वास्त करता हूं सरकार हमेशा आपके साथ में है और मैं लाल जी प्रसाद जी को बोलूंगा कि वह भी यहां पर रहें और प्रेटन और संस्किर्द मंत्री जी यहां पर भी है असी मरूर जी भी है हमारा प्रियासुनची टीनों का दाहित तो बनता है कि जो लखनों में बाबसाब भीम्रावं बेट कर जिकाम अंतराश्ट के केंद्र बनाने जा रहे हैं और इसे त्यारी करिए कि अगले आने वाले समय के कारिक्रम हमारे वहां बने वहां से बाबसाब भीम्रावं बेट करके विचार दर्सन पर सोध करने वाले बच्चों को स्कॉलर्शिप देने की विवस्था प्रारंब हो वहाँ पे कुछ अच्छे कारिकरम, रसनात्मा कारिकरम और अंतरास्तिय लाबरी के स्थापना के कारिकरम को हम वहाँ पर अस्थापित कर सके ये कारिकरम वहाँ पे होते हैं, वहाँ पे अब उस्पा केंद्रविंदों वहाँ पे हमें बनाने की तैयारी भी करने चाहिए पदादिकारियों को घर्दे से धन्यवाद देता हूं कि विप्रीट प्रस्तितियों में कारे करते हुए आज उन्होंने एक अच्छा सम्मान जनक अस्थान बनाया है आने वाले समय में ये तो वावसा भिम्रावं बेट करके सपने को साकार करने से कोई ताकत रोक नहीं सकती है आज ये प्रस्तियाम सब को बताती हैं आप सब की प्रति मेरी सब कामनाएं धन्यवाद जय हैं